आज हम बात करेंगे भारत सरकार की तरफ से एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है, जिसका इस्तेमाल करके आप ये देख सकते हैं कि आप किसी भी Scholarship के लिए एलिजिबल है कि नहीं, यानी कि आपको Scholarship मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अब आप मात्र पाँच से छः मिनट में चेक कर सकते हैं। और आज मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि इसको आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं और आपको क्या-क्या डिटेल्स वगैरह फिलअप करना होगा, कैसे फिलअप करना होगा, सब कुछ बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले आप IGNOU के एडमिशन वाले पेज पर आएंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है कि अगर आप किसी भी Scholarship के लिए एलिजिबल है तो आप नेशनल Scholarship Portal से एडमिशन कंफर्म होने के बाद Scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि ये वाला Website है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको पब्लिक वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको एक और ऑप्शन मिलेगा Scholarship Eligibility. यहाँ व्यू पर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक भी मैंने नीचे दे रखा है, यानी कि आपको scholarships dot G O V dot in slash scholarship eligibility slash इस वाले पेज पर आना होगा। तो अब मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पर आप अपना डिटेल्स को किस तरीके से फिलअप करेंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ पर देखेंगे तो जिस भी सेक्शन में, जिस भी ऑप्शन में स्टार लगा हुआ है उसको फिलअप करना कंपलसरी है। जिसमें स्टार नहीं लगा है उसको आप खाली भी छोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको डोमिसाइल बताना है, स्टेट बताना है कि आपका कौन सा स्टेट है, तो वो आप यहाँ पर इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर आपको अपना नाम फिलअप करना है, जो भी आपका नाम है पूरा नाम आप यहाँ पर फिलअप करेंगे जो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स पर लिखा गया है। फिर यहाँ पर आप अपना जेंडर बताएंगे, जो भी आपका जेंडर है, और यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे, जो कि आप इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर आप इस तरीके से, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरीके से सेलेक्ट करना होगा। फिर यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस बताना है, तो आपका जो भी है इस तरीके से आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर आपको जो आपके पेरेंट्स है उनका एनुअल इनकम बताना है कि लास्ट फाइनेंशियल ईयर में उनका कितना इनकम था, वो आप यहाँ पर लिखेंगे। और जो आपके पेरेंट्स है उनका क्या प्रोफेशन है वो आप यहाँ पर लिखेंगे कि वो क्या काम करते हैं। अगर यहाँ लिस्ट में नहीं दिखता है तो यहाँ पर अदर का ऑप्शन भी दिया गया, इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको अपना रिलीजन बताना है, तो आपका जो भी इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आपको अपना कम्युनिटी बताना है, जिसमें कि आप अपना कास्ट सेलेक्ट करेंगे, जिसमें कि जनरल, ओबीसी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, आपका जो भी है सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आपको डिसेबिलिटी बताना है कि आप में किसी भी प्रकार का डिसेबिलिटी है कि नहीं है, तो यस पर क्लिक करेंगे और डिटेल्स को फिलअप करेंगे। अगर आप शारीरिक रूप से फिट है तो आप यहाँ नो पर क्लिक करेंगे। और फिर यहाँ पर आपको पेरेंट्स not alive का ऑप्शन मिल जाता है, ये ऑप्शनल है, आप इसको भर भी सकते हैं और खाली भी छोड़ सकते हैं। और फिर यहाँ पर आपको Scholarship का कैटेगरी बताना है कि पोस्ट मैट्रिक का Scholarship है या फिर प्री मैट्रिक, तो आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर आपको Scholarship का टाइप बताना है, जो कि आप इंसेंटिव या फिर Scholarship सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको Scholarship ही सिलेक्ट करना होगा। और फिर यहाँ पर आपका जो भी कॉलेज है, इंस्टीट्यूट है या फिर यूनिवर्सिटी है, उसका नाम आपको यहाँ पर बताना होगा, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे या फिर गेट इंस्टीट्यूट पर क्लिक करेंगे तो जो आपका कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, वो आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट बताएंगे, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि किस तरीके से फॉर्म को फिलअप करना होगा। और सर्च पर क्लिक करेंगे तो जितने भी कॉलेज रहते हैं उनका नाम आपको यहाँ पर इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। तो आपका जो भी है इस तरीके से आप सेलेक्ट कर लेंगे और फिर आप यहाँ येस पर क्लिक करेंगे। अगर इस तरीके से एरर मैसेज आपको दिखाया जाता है तो ऐसे में जो आपका कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, उनसे आपको कॉन्टेक्ट करना होगा। फिर यहाँ पर आपको अपना कोर्स का डिटेल्स देना होगा कि कौन से कोर्स में आपने एडमिशन लिया है, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कोर्स का नेम टाइप करना होगा, जो कि अब यहाँ पर टाइप नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पर जो कॉलेज है वो सेलेक्ट नहीं हुआ है। जब ये सेलेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पर भी आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। फिर यहाँ पर आपको मोड ऑफ स्टडी में बताना है कि आपका रेगुलर है, फुल टाइम है, कोरस्पॉन्डेंस डिस्टेंस से है या फिर पार्ट टाइम है। जैसे कि आपने IGNOU में एडमिशन ले रखा है तो आपको ये कोरस्पॉन्डेंस डिस्टेंस वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। फिर यहाँ पर आपको प्रीवियस क्लास का परसेंटेज बताना होगा। जैसे कि अगर अभी आपने मास्टर डिग्री में एडमिशन ले रखा है तो यहाँ पर आपको बीए का डिटेल्स फिलअप करना होगा, बीए में एडमिशन ले रखा है तो ट्वेल्थ का डिटेल्स फिलअप करना होगा, क्योंकि यहाँ पर प्रीवियस बताया गया है। तो जो परसेंटेज है यहाँ पर डालेंगे और प्रीवियस कोर्स का जो ईयर था वो आप यहाँ पर इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे और प्रीवियस बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी का जो नाम था वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पर ट्वेल्थ क्लास का जो बोर्ड का रोल नंबर रहता है वो डालेंगे। फिर यहाँ पर कौन से बोर्ड से आपने ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट किया है वो यहाँ पर बताएंगे। फिर टेंथ क्लास का रोल नंबर डालेंगे और उसके बाद फिर यहाँ पर देखेंगे तो आपसे पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के बारे में। अगर आपने किसी प्रकार का कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया है तो उसका डिटेल आप यहाँ पर फिलअप करेंगे, नहीं तो खाली छोड़ देंगे। यहाँ पर एग्जाम का आप टाइप बताएंगे कि किस तरीके का एग्जाम था। फिर यहाँ पर रोल नंबर डालेंगे, यहाँ पर एग्जाम कब हुआ था वो आप यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पर आपको बताना होगा कि ये कहाँ पर कंडक्ट हुआ था, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और एक ऐसा वेरिफिकेशन कोड आएगा जिसे आप सेम टू सेम यहाँ पर लिखेंगे और यहाँ चेक एलिजिबिलिटी पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप जो भी डिटेल्स देते हैं तो आपके डिटेल्स के अकॉर्डिंग आप जिस भी Scholarship के लिए एलिजिबल रहते हैं यहाँ पर आपको बता दिया जाता है। और साथ ही में आप जिस भी Scholarship के लिए एलिजिबल रहते हैं तो उसके लिए आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर लिखा रहेगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो भी लिखा हुआ रहेगा। यहाँ पर यह भी बताया गया कि अगर आप सभी डिटेल्स को देते हैं लेकिन यहाँ पर आपको बताया जाता है आप किसी भी Scholarship के लिए एलिजिबल नहीं है तो जो आपका डिटेल्स है उसको आप एक बार अच्छे से चेक कीजिए और फिर से ट्राई कीजिए। अगर फिर भी यहाँ पर आपके डिटेल्स के अकॉर्डिंग कोई भी Scholarship नहीं बताया जाता है तो इसका मतलब यह है कि आप भारत सरकार के किसी भी Scholarship के लिए एलिजिबल नहीं है अपने डिटेल्स के अकॉर्डिंग। तो आप यहाँ से अपना डिटेल्स को डालिए और चेक कीजिए कि आप Scholarship के लिए किसी भी Scholarship के लिए एलिजिबल है कि नहीं। अगर एलिजिबल है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आप कौन से Scholarship के लिए एलिजिबल है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।